हेलो, आप सभी का फिर से स्वागत है veena Interior में। मैं हरीश सुतार आज एक न्यू वीडियो लेकर आया हूँ जिसमें हम बात करने वाले Group कमांड कैसे यूज़ करते हैं और Group कमांड का काम क्या है। जैसे कोई भी एक ऑब्जेक्ट है उसे हमें एक ही सिंगल ऑब्जेक्ट बनाना है, उसे सेलेक्ट करने पर वो पूरा सेलेक्ट होना चाहिए। तो आप देख सकते हैं अगर मुझे ये सेलेक्ट कर रहा हूँ तो इसके पार्ट सब अलग अलग है और उसमें हम देखने वाले हैं कि Group कमांड में उसे अनग्रुप कैसे करते हैं या फिर Group को एडिट कैसे करते हैं, या उसमें कोई भी एक ऑब्जेक्ट और ऐड करना है या कोई भी दूसरा ऑब्जेक्ट ऐड करना है तो उसमें कैसे ऐड कर सकते हैं या रिमूव कर सकते हैं। तो वीडियो को एंड तक जरूर देखें। अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। तो चलिए फिर आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। जैसे आप देख सकते हैं मैंने एक डाइनिंग टेबल का ब्लॉक लिया है, इसमें सब पार्ट्स अलग अलग है, मुझे सब सिंगल लाइन सेलेक्ट करना पड़ रहा है। और आप डाइनिंग टेबल का भी देख सकते हैं। तो इसे Group करना है तो क्या करना है आपको, सिंपली अगर इसे Group करना है तो आपको क्या करना है, आपको सबसे पहले टाइप करना है Group कमांड का Short Cut Key है G एंटर, या फिर आप इधर ऊपर ऑप्शन दिखाई दे रहा है Group, फिर आप इधर आएंगे तो आप इधर डायरेक्ट Group भी सेलेक्ट कर सकते हैं और फिर इधर ungroup, group edit and group selection on off, group manager and group boundary box. तो ये सब आज हम बात करने वाले हैं इसकी। तो आपको क्या करना है, सिंपली टाइप करें G, आप देख सकते हैं इधर Group आ गए, आपको इसे एंटर करना है। फिर आप नीचे देख सकते हैं सिलेक्ट ऑब्जेक्ट्स और नेम। तो आप पहले अगर आपको कुछ नेम देना है वो Group का तो आप उसे नेमिंग कर ले। जैसे मैं नेम दे देता हूँ डाइनिंग टेबल। फिर आपको ऑब्जेक्ट सेलेक्ट कर लेना है, जैसे मैं इसे पूरा सेलेक्ट कर लेता हूँ, फिर एंटर करें। आप देख सकते हैं ये ऑब्जेक्ट को सेलेक्ट करने पे पूरा जो भी डाइनिंग टेबल है और उसके जितने भी चेयर्स है वो सब एक साथ में सेलेक्ट हो रहे हैं। अगर इसमें एक बेस्ट ऑप्शन है कि आप इसे डायरेक्टली मूव कर सकते हैं, आपको मूव कमांड सेलेक्ट करने की ज़रूरत नहीं रहेगी। आप देख सकते हैं ऐसा मूव करें इसे। और अगर इसमें से मुझे कोई भी चेयर या रिमूव करना है या डाइनिंग टेबल रिमूव करना है Group से, तो आपको क्या करना है, आपको सिंपली टाइप करना है यू एन G, या आप इधर से आप अनग्रुप सेलेक्ट कर सकते हैं। जैसे मैं अभी इधर से अनग्रुप एंटर कर देता हूँ। फिर अगर आपका सेलेक्ट Group नेम, आपने जो भी Group का नेम रहेगा आपको वो टाइप करना है, या फिर अगर आप डायरेक्ट Group को सेलेक्ट कर सकते हैं। जैसे मैं ये Group को सेलेक्ट कर लेता हूँ। फिर अभी मुझे ये पूरा ऑब्जेक्ट वापस अनग्रुप हो गया है, मुझे वापस एक सिंगल सिंगल ऑब्जेक्ट सेलेक्ट करने पड़ रहे हैं। तो इसे मैं वापस कंट्रोल जेड कर देता हूँ। आप ऐसे ही यू एन G टाइप करके आप अनग्रुप कर सकते हैं कोई भी ऑब्जेक्ट को जो आपका Group बना रहेगा। आप देख सकते हैं मेरा अभी वापस Group है। और अगर मुझे इसमें और अगर इसमें मुझे डाइनिंग टेबल रिमूव करना है तो आपको क्या करना है, टाइप करें Group एडिट, नीचे देख सकते हैं आप सिलेक्ट Group और नेम। तो आप ने अगर आपका जो भी Group का नेम रहेगा आप वो टाइप करें, या फिर आप ऑब्जेक्ट को डायरेक्ट सेलेक्ट कर सकते हो Group को। जैसे मैं Group को सेलेक्ट कर लेता हूँ। फिर आपको इधर एक ऑप्शन आ रहा है, नीचे देख सकते हैं add object, remove object, rename. तो अभी इसमें क्या करना है हमें, मैं अभी रिमूव ऑब्जेक्ट करता हूँ। जैसे मुझे ये डाइनिंग टेबल है वो मुझे रिमूव करना है, तो आपको क्या करना है, आप उसे सेलेक्ट कर लें जो आपको अनग्रुप करना है, फिर एंटर करें। जैसे आप देख सकते हैं मैं अगर चेयर को सेलेक्ट कर रहा हूँ तो जितनी भी चेयर्स है वो मेरी सेलेक्ट हो रही है, लेकिन डाइनिंग टेबल सेलेक्ट नहीं हो रहा है। और अगर मुझे इसमें भी चेयर को वापस अनग्रुप करना है तो आपको क्या करना है, आपको टाइप करना है सिंपली UNG एंटर, और आपको फिर नीचे आप देख सकते हैं नीचे ऑप्शन आ रहा है सिलेक्ट Group और नेम। तो अब मैं अभी डायरेक्ट Group को सेलेक्ट कर लेता हूँ। तो आप देख सकते हैं मेरे जो भी Group था वो मेरे मुझे वापस सिंग, सिंगल लाइन सेलेक्ट करना पड़ रहा है। तो मैं इसे वापस Group बना देता हूँ, G enter, select object enter. तो मेरा ये टोटली Group बन गया है। अगर मुझे इसमें कुछ ऑब्जेक्ट्स ऐड करने हैं, जैसे मैं कुछ एक सर्कल बना लेता हूँ, जैसे एज एग्जांपल ये प्लेट्स है, तो आपको मैं इसे कॉपी कर लेता हूँ। तो आपको ये भी Group में ऐड करना है, तो आपको क्या करना है, Group एडिट, select object, फिर आपको इधर एक ऑप्शन आ रहा है ऐड ऑब्जेक्ट, आपको ऐड ऑब्जेक्ट कर लेना है। फिर आपको कौन सा ऑब्जेक्ट्स ऐड करना है, जैसे मुझे ये चारों ऑब्जेक्ट ऐड करना है तो मैं इसे सेलेक्ट कर लेता हूँ। फिर आपको सिंपली एंटर करना है। तो आप देख सकते हैं ये पूरा Group बन गया है। जैसे अब इधर हम सेलेक्ट कर रहे हैं तो एक, एक बाउंड्री बॉक्स दिखाई दे रहा है। तो अगर आपको ये नहीं चाहिए तो आप क्या कर सकते हैं, अनग्रुप बाउंड्री बॉक्स, इसे सेलेक्ट करने पे आपका जो भी बाउंड्री बॉक्स रहेंगे वो विजिबल नहीं रहेगा। तो फिलहाल मैं इसे बाउंड्री बॉक्स कर देता हूँ। और फिर इसमें एक ऑप्शन है।
Group selection on off, अगर मैं इसे ऑफ कर देता हूँ, अभी ऑन है फ़िलहाल, तो मैं इसे ऑफ कर देता हूँ तो आपको क्या होगा, देखो आप इसे सेलेक्ट करेंगे तो आपका वापस सिंगल लाइट सेलेक्ट होगा। तो आप इसे ऑन रखें, अगर आपको जब ज़रूरत ना हो Group की तब आप इसे डायरेक्ट ऑफ ऑन कर सकते हैं। अभी जैसे मैं सेलेक्ट करूँगा तो मेरा पूरा Group सेलेक्ट होगा। हमने बात किया है Group कैसे करते हैं कोई भी ऑब्जेक्ट को, इसे अनग्रुप कैसे करते हैं, या उसमें Group को कोई भी ऑब्जेक्ट ऐड कैसे कर सकते हैं या अनग्रुप कैसे करते हैं, या फिर Group को ऑन ऑफ कैसे करें अगर आपको डायरेक्ट सेलेक्ट करना है तो। तो मैं आशा करता हूँ कि आपको वीडियो ज़रूर पसंद आया होगा। तो चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।